हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं kapilchoudhary आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Inspirall Study में। और आज बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं जिसका नाम है black fungus. Black fungus बहुत बुरे तरीके से हमारे भारत में पंजा जमा रहा है, क्योंकि लोगों का कोरोना वायरस से रिकवर होने के बाद जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा नीचे गिर जाता है और उसी वजह से ये समस्या भी आ रही है। बच्चों, ब्लैक फंगस एक ऐसी बीमारी बनके विकसित हुई है जिसमें जो मृत्यु दर है वो पचास प्रतिशत है, है ना। यानी कोविड के ठीक होने के बाद भी आप लोगों को खतरा रहेगा कि कहीं ब्लैक फंगस ना हो जाए। तो बच्चों आज हम वन बाई वन ये डिस्कस करेंगे कि ब्लैक फंगस क्या है, ये किस तरीके से प्रभावित होता है, किस तरीके से आपकी बॉडी में इफेक्ट डालता है और क्या हमारी गवर्नमेंट की एडवाइजरी है जो हम लोगों को दी गई है, जो हमें फॉलो करनी चाहिए। तो चलिए बच्चों एक एक करके हम लोग सभी टॉपिक्स को डिस्कस कर लेते हैं कि क्या आखिर ब्लैक फंगस है, क्या आखिर म्यूकर माइकोसिस है, है ना। देखो बच्चों, इस ब्लैक फंगस को जो नाम दिया गया है वो है म्यूकर माइकोसिस, ठीक है। क्या है? Mucor mycosis. अब ध्यान दें, इसी म्यूकर माइकोसिस को आप ब्लैक फंगस का नाम दे देते हैं। आपके सामने जो इमेज आ रही है एक्चुअल में यही स्थिति पैदा कर रहा है ये ब्लैक फंगस। अगर हम लोग नॉर्मली इसको सोचने बैठ जाएं तो हमारा दिमाग हिल जाएगा कि आखिर ये है क्या और आखिर इससे बचा कैसे जाए, है ना। क्योंकि हम लोगों को जो चीज़ें फॉलो करनी है, है ना, हम लोगों को जो चीज़ें फॉलो करनी है वो तो करनी ही पड़ेंगी, लेकिन वास्तव में कोई अलग चीज़ क्या हम प्रिकॉशन लें ताकि इससे हमारा पीछा छूट जाए। तो चलिए बच्चों पहले हम जान लेते हैं कि ब्लैक फंगस होता क्या है। देखो बच्चों, ब्लैक फंगस यानी जिसको म्यूकर माइकोसिस कहते हैं, ये एक ऐसा फंगल इन्फेक्शन है जिसको कोरोना वायरस ट्रिगर करता है। मतलब कहने का क्या है कि कोरोना वायरस के कारण हमारी जो इम्यूनिटी है वो बहुत ज़्यादा डाउन हो रही है और उस इम्यूनिटी को डाउन, जब इम्यूनिटी डाउन हो जाती है तो उस टाइम ये फंगल इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ जाता है। उसके बाद ये उन लोगों में आसानी से फैल जाता है जो पहले से किसी ना किसी बीमारी से जूझ रहे हों या फिर किसी को कोई ना कोई बीमारी हो, जैसे आपकी शुगर हो गई, जैसे आपकी डायबिटीज़ हो गई। उसके बाद और जिनका इम्यून सिस्टम बिल्कुल कमज़ोर हो चुका है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जब कोरोना वायरस किसी को हो जाता है तो उस टाइम पर उसकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा एक नीचे लेवल की आ जाती है, तो उस टाइम इसका होने का खतरा बहुत ज़्यादा है। इन लोगों में इन्फेक्शन से लड़ने की क्षमता बहुत कम होती है। तो I hope कि आपको पता चल गया कि माइको, अ, म्यूकर माइकोसिस क्या है। अब देखो बच्चों ध्यान से सुनो, इससे बचने के लिए हम लोग क्या करें। एक्चुअल में आपने देख लिया कि ये क्या है, अब इससे बचने के लिए प्रिकॉशंस क्या करेंगे। पहले आप इसके Symptoms देख लो।
Symptoms क्या रहेंगे? अगर किसी बच्चे को ब्लैक फंगस या किसी और लोग को ब्लैक फंगस होता है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ब्लैक फंगस में कुछ इस तरीके के लक्षण देखे जाते हैं। आपकी आंखों में लालपन या दर्द हो सकता है, है ना, आपकी आंखों में क्या हो सकता है, लालपन या दर्द हो सकता है। दूसरी बात, बुखार आपको आ सकता है, सिर दर्द हो सकता है, खांसी आपको हो सकती है, सांस लेने में आपको तकलीफ भी हो सकती है। जो सेम Symptoms आप लोगों को कहीं ना कहीं कोरोना वायरस के देखने को मिल रहे हैं, वही आपको यहाँ पे भी देखने को मिल रहे हैं। उसके बाद बच्चों, उल्टी में खून आना, मानसिक स्थिति में बदलाव, ठीक है, तो इसकी पहचान करना बहुत जरूरी है, लेकिन पहचान करेंगे कैसे, है ना। अब जरा इसको आगे एक स्लाइड में देख लेते हैं कि क्या हमारे पास इसके Effects रहते हैं। देखो इफेक्ट कैसे बनाता है। हवा में फैले रोगाणुओं के संपर्क में आने से कोई व्यक्ति फंगल इन्फेक्शन का शिकार हो सकता है। यानी हवा में फैले जो रोगाणु हैं, अगर उनके संपर्क में कोई आता है तो आदमी फंगल इन्फेक्शन का शिकार हो सकता है, यानी इजीली, है ना, इजीली वो इसकी चपेट में आ सकता है। उसके बाद बच्चों, ब्लैक फंगस मरीज की स्किन पर भी विकसित हो सकता है। अगर किसी को चोट लग जाती है, अगर किसी की स्किन को रगड़ा जा सकता है, तो वहां पर भी ये फंगल इन्फेक्शन आपका बढ़ सकता है, इंक्रीज हो सकता है। उसके बाद बच्चों, इससे बचाव कैसे करें? ब्लैक फंगस से बचने के लिए एक तो अपना ब्लड शुगर, जो आपका ब्लड शुगर है उसको कंट्रोल रखें। कोविड नाइन्टीन से रिकवरी के बाद ब्लड और ग्लूकोज का जो लेवल है उसको मॉनिटर करते रहें। स्टेरॉयड का इस्तेमाल सिर्फ डॉक्टर की सलाह पर ही करें और ये डॉक्टर्स आपके ऐसे वैसे नहीं होने चाहिए, बिल्कुल विशेषज्ञ होने चाहिए जो आपको बताएं। ऑक्सीजन थेरेपी के दौरान जो आपका ह्यूमिडिफायर के लिए साफ पानी का ही यूज़ करें और एंटीबायोटिक्स या एंटीफंगल दवाओं का इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। उसके बाद बच्चों, जो सरकार ने एडवाइजरी दी है वो सबसे उस पर जो मेन फोकस है वो स्टेरॉयड पर रखा गया है। डॉक्टर जो आपकी गवर्नमेंट उन्होंने कहा है कि खुद या किसी गैर विशेषज्ञ डॉक्टरों, दोस्तों, मित्रों, रिश्तेदारों के कहने पर स्टेरॉयड दवा कतई यूज ना करें। उसके बाद लक्षण के पाँच से सात दिन, दिनों में स्टेरॉयड देने के दुष्परिणाम हो सकते हैं। बीमारी शुरू होते जो स्टेरॉयड है वो शुरू ना करें, इससे बीमारी और बढ़ सकती है और आपकी जान भी जा सकती है। स्टेरॉयड का प्रयोग विशेषज्ञ डॉक्टर कुछ ही मरीजों को केवल पाँच से दस दिनों के लिए देते हैं, वह भी बीमारी शुरू होने के पाँच से सात दिनों के बाद, केवल गंभीर मरीजों को। इससे पहले बहुत सी जांच होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद बच्चों, इलाज शुरू होने पर डॉक्टर से पूछें कि इन दवाओं में स्टेरॉयड है कि नहीं। अगर है तो डॉक्टर से पूछें कि मुझे ये दवा क्यों दी जा रही है। स्टेरॉयड शुरू होने पर विशेषज्ञ डॉक्टर के नियमित संपर्क में रहें ताकि आप लोगों को लगातार डॉक्टर्स मॉनिटर करते रहें। घर पर अगर ऑक्सीजन लगाया जा रहा है तो उसकी बोतल में उबालकर ठंडा हुआ ठंडा किया हुआ पानी डालें या नॉर्मल सलाइन डालें, बेहतर हो कि अस्पताल में भर्ती हो जाए। ये बच्चों एक बहुत बड़ा एक हमारे पास एडवाइजरी जो गवर्नमेंट ने जारी की है। दूसरी चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि ब्लैक फंगस एक नॉर्मल फंगल इन्फेक्शन नहीं है। इस फंगल इन्फेक्शन को आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरीके से लोगों को चपेट में कर रहा है अपनी, उनको अपने चंगुल में फंसा रहा है और किस तरीके से उन लोगों को मौत की तरफ ले जा रहा है। बच्चों एक बात बताओ, अगर ऐसी लाइफ होगी तो ऐसी लाइफ में कौन कौन जीना चाहेगा, है ना। इससे बढ़िया तो मरना ही बेटर है, है ना। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा सबसे लास्ट में कि आप लोग मास्क का यूज़ भी करें, मास्क हमेशा पहने, पहले कोविड से बचो तभी आप ब्लैक फंगस से बच पाओगे। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे comment करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम ऐसी वीडियोस आप लोगों के लिए लाते रहते हैं और आपकी क्लासेस के अकॉर्डिंग भी आपकी वीडियोस इस चैनल पर आती रहती हैं। आज की वीडियो में बच्चों इतना ही। Thank you and have a nice day. जय हिंद, जय भारत।